नमस्कार, Easy khana banana में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये देखिए, मैं आज तिल की एक बढ़िया सी रेसिपी लेके आई हूँ। ये मैंने लिए हैं दो कप तिल, सफ़ेद तिल नहीं ये साफ़ किया हुआ मैंने इनको अच्छे से ताकि कोई मिट्टी वगैरह ना रहे। बस ये तिल लिए और मैंने लिया है गुड़। ये देखिए, ये गुड़ थोड़ा मोटे वाला है तो इसको मैं छोटे छोटे पीस काट लूँगी, तभी यूज़ हो पाएगा। ये बहुत मोटा है अभी तो ऐसे, या तो आप इसको किसी उससे तोड़ लें या फिर ऐसे जैसे मैं काट रही हूँ। ये देखिए, बस ऐसे ही चाकू से बहुत ही आसानी से कट जाता है। बस ऐसे इसको, ये देखिए, ऐसे ऐसे कट कर लें छोटे छोटे पीसेस में। ये देखिए, बस मैं ऐसे ये सारे को कट कर लूँगी क्योंकि मुझे इसके छोटे छोटे पीस चाहिए। ये थोड़ा मोटा वाला गुड़ है, आप चाहें तो पिसी हुई जो गुड़ या शक्कर होती है ना, शक्कर गुड़ की, वो भी ले सकते हैं। ये देखिए, गुड़ मैंने सारा काट के रख लिया। ये दो कप गुड़ हो गए, मैंने काटने के बाद देखा, चेक किया। ये देखिए, ये मैंने कढ़ाई ली है, बिल्कुल खाली है, कोई तेल घी नहीं डाला इसमें। आज मैंने मीडियम पे रखी हुई है। ये बस मैं ले रही हूँ, वो जो तिल हमने दो कप तिल लिए, इनको मैं सूखे रोस्ट करूँगी धीमी आंच पे ही। आंच को हाई ना करें, नहीं तो ये जलने लग जाएंगे। अच्छा, इनको हम कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, थोड़ा पिंक पिंक हो जाएगा, बिल्कुल ब्राउन नहीं करने, लेकिन कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा, नट्टी सी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी, तो तभी बस ये हो जाएंगे हमारे। ये देखिए, इसको लगातार हिलाते रहें, आंच को तेज़ ना करें क्योंकि हम बिना हिलाए लग जाएंगे नीचे। ये देखिए, मैं दो मिनट के बाद आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, कलर हल्का सा चेंज हुआ, लेकिन अभी ये पूरी तरह से हुए नहीं है। अभी मुझे तीन, दो से तीन मिनट के लिए और इनको रोस्ट करना है। ये देखिए, मैं लगातार इसको चला रही हूँ, आँच मैंने धीमी रखी हुई है। ये देखिए, कलर मैं आपको दिखा रही हूँ, ये बिल्कुल हो गई है। अभी इनको हम ठंडा कर लेंगे। ये देखिए, ठंडा करने के बाद मैंने ले लिए, ये गुड़ ले लिए मैंने, तेल तिल ले लिए। अब ये मैं ले रही हूँ मिक्सी का जार। हम इनको मिक्सी के जार में डाल के इनको पीसेंगे, गुड़ और तिल को। अच्छा, इसको पल्स पे पीसें, आप तेज़ मिक्सी में ना पीसें, नहीं तो क्या होगा, तिल जो है वो अपना तेल छोड़ देगा और ये थोड़ा लिक्विड लिक्विड सा हो जाएगा, तो इतना बढ़िया नहीं लगेगा। ये थोड़ा सा पल्स पे करके रुक रुक के फिर इनको पीसें। देखिए, मैं गुड़ डाल रही हूँ और तिल मैंने डाले हैं आधा आधा करके, दो बार में पीस लूँगी मैं। ये देखिए, इसको मैं पीस के लेके आती हूँ। ये देखिए, मैंने पीस लिया अच्छे से, ये दिखा रही हूँ मैं, ये देखिए। अच्छा, मैंने तिल को थोड़ा मोटा मोटा ही रखा है, मैंने ज़्यादा अच्छे से ग्राइंड नहीं किया। ये देखिए, तिल मैंने थोड़े दाने दिख रहे हैं, बस ये थोड़ा क्रंच रहेगा ना, बस ऐसा ही चाहिए मुझे। अगर आप चाहें तो इसको थोड़ा सा ज़्यादा भी पीस सकते हैं। ये देखिए, इसमें वाइट वाइट दिख रहा है ना, बस मैंने थोड़े दाने ही रहने दिए। इससे क्या होता है, जब हम खाते हैं ना तो एक क्रंच आता है मुंह में, वो बहुत बढ़िया लगता है।
ये देखिए मैं दूसरे भी डाल देती हूँ, इसको भी अच्छे से ऐसे ही पीस लेंगे। ये गुड़ मैं सारा डाल देती हूँ। ये हमने दो कप लिए हैं गुड़ के। आप चीनी भी ले सकते हैं इसके लिए, और आप शहद वगैरह भी डाल के इसको मीठा बना सकते हैं, शहद के लड्डू भी बना सकते हैं। मैंने गुड़ लिया आज, ये देखिए मैंने सारा पीस लिया। मैं डाल रही हूँ ड्राई फ्रूट्स, थोड़े से मैंने पिस्ता लिए, ये थोड़ा सा मैंने पका हुआ जो नारियल होता है ना खोपा, बस वही काटा हुआ है। ये लिए काजू। अच्छा, हम कोई गैस वगैरह की चाशनी की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। ये दो चम्मच भर के मैं डाल रही हूँ इसमें घी के, देसी घी है। ये देखिए घी से खुशबू भी आएगी और थोड़ी सी बाइंडिंग भी आ जाएगी। बस हाथ से इसको अच्छे से ऐसे ही मैश कर लें, अच्छे से मिक्स कर लें। अब जैसे जैसे इसको हाथ से मिक्स करेंगे तो थोड़ी हाथ की गर्माहट से ना इसमें एक बाइंडिंग आ जाएगी। थोड़ा हमने दो चम्मच घी भी डाला है तो उससे भी बढ़िया बाइंडिंग आ जाएगी। ये देखिए हम इसके छोटे छोटे मिनी मिनी लड्डू बना लेंगे, Tilgud के मिनी मिनी लड्डू। आप इसकी बर्फ़ी भी बना सकते हैं, इसको बर्फ़ी की तरह से जमा लें आप। उसके लिए क्या करें, आप कढ़ाई में थोड़ा सा इसको गर्म कर लें, फिर आप इसको जमा लें। लेकिन मैं इसको डायरेक्टली ऐसे ही बना रही हूँ, बिना गर्म करे, बिना कढ़ाई के। देखिए अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया। अब हम बना लेते हैं इसके छोटे छोटे लड्डू। लड्डू आप बड़े भी बना सकते हैं, मैं थोड़ा साइज़ छोटा रख रही हूँ। उसमें क्या होता है कि एक उठा के खाओ तो एक बार में ही खाया जाता है, फिर ज़्यादा मीठा नहीं लगता। ये देखिए बस ऐसे ही दबाव देते हुए बहुत ही आसानी से बाइंड हो जाते हैं। ये देखिए ऐसे ही बना लेते हैं सारे। ये देखिए कितना बढ़िया छोटे छोटे। इसमें जब आप खाएंगे तो एक बिल्कुल अच्छा बढ़िया फ्लेवर आएगा, क्योंकि हमने तिल को भी थोड़ा मोटा रखा है। और ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से डाल लें, जो भी आप चाहें। ये मैं सारे बना लेती हूँ ऐसे ही। ये देखिए मैंने सारे ही बना लिए लड्डू। देखिए कितने बढ़िया लड्डू हमारे हो गए तैयार। आप चाहें तो मोटे भी बना सकते हैं। ये देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ आपको, ये कितने सॉफ्ट हैं बिल्कुल। ये देखिए इसमें ना मावा ना खोया कुछ नहीं हमने डाला, ना कोई चाशनी बनाने की ज़रूरत पड़ी। ये बहुत ही बढ़िया बनते हैं, जल्दी बन जाते हैं। तो अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके भी ज़रूर से बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर से दबा लें ताकि मेरी अगली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। तो बेल आइकन ज़रूर दबा लें। Thank you.